हेलो फ्रेंड्स, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे बिल्कुल शादी वाली हलवाई स्टाइल में matar mushroom, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत बढ़िया बनती है। आप इसको नान, चपाती, राइस के साथ सर्व करें। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने कढ़ाई ली है, उसमें अब हम ऑयल डाल देंगे। आप इसको देसी घी में भी बना सकते हो, मैं इसको ऑयल में बना रही हूँ। ऑयल को डालने के बाद ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे। दो तेज पत्ता लिए हैं, कुछ मैंने काली मिर्च के दाने लिए हैं, एक काली इलायची है, लौंग है, दो हरी इलायची है। इनको अब हम ऑयल में डाल देंगे और इसको थोड़ी देर भून लेंगे ताकि जो खड़े मसालों का जो फ्लेवर है वो इसमें अच्छे से ऑयल में आ जाए। थोड़ी देर पकाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे जीरा, धनिया पाउडर। धनिया पाउडर इसमें ज़रूर ऐड करें, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालिए। इसको अब हम थोड़ा सा पका लेंगे। अदरक और लहसुन का पेस्ट है। अदरक लहसुन के पेस्ट को तब तक पकाएँगे जब तक कि इसका कच्चापन दूर नहीं होता। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसको चपाती, नान, राइस के साथ सर्व कर सकते हो। अदरक लहसुन बहुत अच्छे से भून चुका है। अब हमने तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, उनको चॉप कर लिया। अब हम इसको भी ब्राउन होने तक पकाएँगे। प्याज को हमने बिल्कुल ब्राउन कर लेना है, कच्चा बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, अदरवाइज़ ग्रेवी का जो टेस्ट है अच्छा नहीं आएगा। देखिए प्याज हमारे थोड़े ब्राउन होने स्टार्ट हो चुके हैं, बस थोड़ी देर और इसको पकाएँगे। थोड़ी देर पकाने के बाद अब हम इसमें स्पाइसेस डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें देगी मिर्च डालेंगे, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आएगा सब्जी का। हल्दी पाउडर डाल देंगे थोड़ी सी, काली मिर्ची पाउडर। स्पाइसेस अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें। किचन किंग मसाला डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला। इनको अब हम अच्छे से मसाले को थोड़ा सा भून लेंगे ताकि जो मसाले का कच्चा फ्लेवर है वो दूर हो जाए।
थोड़ा सा पकाएंगे इसको, मीडियम गैस पे ही पकाएंगे। इसके बाद हमने चार टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, उसको अब हमने कटिंग करके मिक्सी के जार में डाल दिया है। इसमें दो हरी इलायची और पंद्रह से बीस दाने हम इसमें काजू के डाल देंगे और इसका एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। अब हम पेस्ट को मसाले में ऐड कर देंगे। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ रहा है मसाले का। अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी रेसिपी। अब हम इसको अच्छे से पकाएंगे। टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल देंगे। नमक हमने जब टमाटर डालने हैं तभी डालना है। अब हम इसको अच्छे से ऑयल के छूटने तक इसको पका लेंगे। ये देखिए हमारा मसाला है काफ़ी हद तक रेडी हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ी सी शुगर ऐड करेंगे। इससे जो हमारी मसालों का बैलेंस है वो सेट होता है। हलवाई लोग इसमें ज़रूर शुगर का इस्तेमाल करते हैं, तभी हम शादियों में खाते हैं। थोड़ी सी हल्की सी मिठास में होती है ये सब्जी। अब हम इसमें वन टेबल स्पून इसमें मलाई का इस्तेमाल कर रहे हैं, फ्रेश मलाई है जी। अगर आप इसमें क्रीम भी डाल सकते हो। मलाई मैंने इसलिए इस्तेमाल की है क्योंकि सब घर में मलाई आसानी से अवेलेबल होती है, तो इसीलिए मैंने इसमें मलाई का इस्तेमाल किया है। अब हमने तीन पैकेट मशरूम लिए थे, उसको अच्छे से वॉश करके कटिंग करके नमक डाल के मैंने इसको अच्छे से बॉयल कर लिया है। मशरूम है अच्छे से पक चुकी है। और ये मटर है 500 ग्राम, इसको भी अच्छे से ये देखिए मैंने बॉयल कर लिया था नमक डाल के। मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें मशरूम डाल देंगे और साथ ही इसमें हम उबले हुए मटर भी डाल देंगे। इनको अच्छे से मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ रहा है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें इस सब्जी को। ये देखिए हमने अच्छे से मसाले में मिक्स कर लिया है। अब जो इसकी ग्रेवी हलवाई जो लोग रेडी करते हैं तो मैं आपको बताती हूँ। एक कटोरी हमने दूध डाला है और एक कटोरी इसमें पानी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी इसमें और डालेंगे, जितनी ग्रेवी हमें चाहिए उस हिसाब से हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। इसमें डायरेक्ट दूध नहीं डालना, अगर हम डायरेक्ट दूध डाल देंगे तो दूध फट जाएगा, जिससे हमारी ग्रेवी अच्छी नहीं बनेगी। तो इसीलिए हलवाई लोग ऐसे बना के इस सब्जी में डालते हैं। तो जितनी ग्रेवी आपको चाहिए उस अकॉर्डिंग आप इसमें ये जो हमने मिक्सचर तैयार किया है वो डालिए। ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं अच्छी लगती। शादियों में हम देखते हैं बिल्कुल ये रसमिसी सी सब्ज़ी होती है ये। ऐसे ही हम भी ऐसे ही बनाएँगे बिल्कुल। देखिए मैंने वो जो सारा पानी तैयार किया था वो मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से अब हम इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसको मीडियम गैस पे ढक के सात से आठ मिनट तक हम इसको पकने देंगे। मीडियम गैस पे ही पकाना है इसको। सात से आठ मिनट के बाद अब हम इसको चेक करेंगे। अभी मेरे को थोड़ी सी ये पतली लग रही है, अब हम इसको थोड़ी थोड़ी देर इसको और पकाएँगे। एक से दो मिनट के लिए इसको और पका लेंगे ढक के। उसके बाद हम ये देखिए हमारी जो ग्रेवी है बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है। इसके बाद हम इसमें जीरा पाउडर ऐड कर रहे हैं। जीरे को मैंने तवे भून लिया था, उसके बाद मैंने इसका पाउडर रेडी कर लिया। ये बहुत ज़रूरी है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.